राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सियाचिन बेस कैंप का दौरा किया और दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र में तैनात सैनिकों से कहा कि सभी नागरिक उनकी बहादुरी को सलाम करते हैं। सैनिकों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भारी बर्फबारी और माइनस पचास डिग्री तापमान जैसी कठिन परिस्थितियों में भी वे मातृभूमि की रक्षा में त्याग और सहनशीलता का असाधारण उदाहरण पेश करते हैं। राष्ट्रपति ने कहा कि सशस्त्र बलों के सर्वोच्च कमांडर के रूप में उन्हें उन पर बहुत गर्व है और सभी नागरिक उनकी बहादुरी को सलाम करते हैं। Jammu Kashmir में विधानसभा चुनावों के बीच वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने कहा कि जब वे 1990 में श्रीनगर गए थे तब डल झील सुस्त थी, लेकिन अब पर्यटकों से भरी हुई है। जबकि उन्होंने बताया है कि आर्टिकल 370 अब इस क्षेत्र पर लागू नहीं है। Council of Scientific and Industrial Research के तिरासीवें स्थापना दिवस समारोह को संबोधित करते हुए धनखड़ ने 1990 में केंद्रीय मंत्री के रूप में श्रीनगर की अपनी यात्रा को याद किया, जब वे डल झील के पास एक होटल में रुके थे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज उधमपुर जिले के चनैनी इलाके में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि आतंकवाद को दबा दिया गया है और इसे वापस आने की इजाजत नहीं दी जाएगी। भाजपा शासन में आतंकवाद मुक्त क्षेत्र का वादा करते हुए शाह ने आरोप लगाया कि नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस गठबंधन सत्ता में आने पर पाकिस्तान का एजेंडा लागू करेगा। अमित शाह 1 अक्टूबर को Jammu Kashmir में तीसरे और अंतिम चरण के असेंबली चुनाव के लिए आज उधमपुर, कठुआ और जम्मू जिलों में पांच रैलियों को संबोधित करेंगे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सांबा जिले के रामगढ़ सीमा क्षेत्र में एक सार्वजनिक रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी पर Jammu Kashmir को आतंकवाद के गोदाम में बदलने का आरोप लगाया और कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आर्टिकल 370 को हटाकर इस आतंकवाद की नर्सरी को हमेशा के लिए नष्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि एक बार जब भाजपा इस केंद्र शासित प्रदेश में सरकार बनाती है तो वह महाराजा हरि सिंह जैसे राज्य की स्थापना सुनिश्चित करेगी, जिसकी सीमाएं काबुल तक फैली हुई थी। जम्मू जिले के 11 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज में मतदान की पूरी तैयारी हो चुकी है, जिसमें 12 लाख से ज्यादा मतदाता 1 अक्टूबर को विधानसभा चुनाव के तीसरे और अंतिम चरण में अपने मत अधिकार का इस्तेमाल करेंगे। जम्मू जिले में 11 असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं, जिनमें बिश्नाह, सुचेतगढ़, आरएसपुरा, जम्मू दक्षिण बाहू, जम्मू पूर्व, नगरोटा, जम्मू पश्चिम, जम्मू उत्तर, मढ़, अखनूर और छम शामिल हैं, जिनमें कुल बारह लाख नौ सौ सतहत्तर मतदाता हैं। मतदाताओं की सुगम और परेशानी मुक्त सुविधा के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ India ने जम्मू में एक हजार चार सौ चौरानवे मतदान केंद्र स्थापित किए हैं।
नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने कहा कि Jammu Kashmir विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के मतदान के दौरान श्रीनगर जिले में कम मतदान शायद केंद्र द्वारा केंद्र शासित प्रदेश में सामान्य स्थिति दिखाने की कोशिश के प्रति लोगों की प्रतिक्रिया थी। उनकी ये टिप्पणी 25 सितंबर को दूसरे चरण के मतदान के बाद आई है, जिसमें छप्पन प्रतिशत से अधिक मतदान हुआ था, जबकि 18 सितंबर को हुए पहले चरण में अनुमानित इकसठ दशमलव अठतीस प्रतिशत मतदान हुआ था। जम्मू में लगभग 40 प्रतिशत माइग्रेंट कश्मीरी पंडितों ने 25 सितंबर को जम्मू और कश्मीर में विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के मतदान में अपने मताधिकार का प्रयोग किया। मतदान जम्मू, दिल्ली और उधमपुर में स्थापित 24 मतदान केंद्रों पर हुआ। Relief and rehabilitation commissioner Arvind Karwani ने कहा, विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण में जम्मू में 19 मतदान केंद्रों पर लगभग 40 प्रतिशत मतदान हुआ, जबकि उधमपुर में सैंतीस प्रतिशत और दिल्ली में तैंतालीस प्रतिशत मतदान हुआ। कौन बनेगा करोड़पति सीजन 16 के नवीनतम एपिसोड में एक रोमांचक क्षण देखने को मिला, जब अखनूर के यूपीएससी उम्मीदवार 22 वर्षीय चंद्रप्रकाश इस सीजन के पहले करोड़पति बने। महानायक अमिताभ बच्चन द्वारा होस्ट किया जाने वाला ये शो एक लोकप्रिय क्विज आधारित कार्यक्रम है, जिसमें प्रतिभागी बड़ी रकम जीतने के लिए कठिन सवालों के जवाब देते हैं। पुलिस ने कठुआ जिले से एक पिस्तौल और पांच राउंड गोला बारूद जब्त किया है। एक गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए पुलिस की एक टीम को खानपुर गांव में एक सुनसान जगह पर एक पैकेट पड़ा मिला और उसे जब्त कर लिया गया। अधिकारियों ने बताया कि पैकेट में एक पिस्तौल और पांच राउंड मिले। Income tax department Jammu Kashmir में करदाताओं की शिकायतों के समाधान के लिए अक्टूबर के पहले सप्ताह में विशेष अभियान चलाएगा। बताया गया है कि यह अभियान 3 से 5 अक्टूबर और 7 से 10 अक्टूबर तक राजबाग स्थित आयकर भवन में दो चरणों में चलाया जाएगा।